नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं NK Concepts. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि boya by m1 जो माइक होता है इसमें जो noise cancellation होता है क्या सच में इसमें होता है। क्योंकि दोस्तों लगभग मेरे को डेढ़ साल हो गया है यूज़ करते हुए इस माइक को और मैं अपना पूरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा। उसके अलावा मैंने इसमें एक इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाया हुआ है जिसमें मैंने इसकी कंप्लीट अनबॉक्सिंग की है और इसका कितने प्राइस का मुझे पड़ा है वो सब मैंने उसमें बताया है। उसके अलावा इंडोर और आउटडोर के अंदर ही कैसा परफॉर्म करता है और वो वीडियो मैंने कंप्लीट मार्केट में जाकर रिकॉर्ड किया जहां पर नेचुरल जो कि व्हीकल्स के साउंड्स होते हैं और डिफरेंट तरह के नॉइस होते हैं तो उसमें रिकॉर्ड किया था। तो मैंने पब्लिक पे छोड़ दिया था कि भी आप लोग देखिए इसमें noise cancellation है नहीं। तो कुछ लोगों को noise cancellation लगा, कुछ लोगों को नहीं लगा। तो मैं आपको एक्चुअल में बताऊंगा कि इसमें noise cancellation होता ही है या नहीं होता है, क्योंकि बड़े-बड़े यूट्यूबर्स ने बहुत सारे वीडियो इसके ऊपर बनाए हुए हैं, काफ़ी फेमस हो गया यूट्यूबर्स के लिए माइक। मगर मैं आपको इसकी सच्चाई बताऊंगा कि इसमें क्या एक्चुअल में होता है और क्या नहीं होता है। अगर वीडियो पसंद आए आप लोगों को तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों सबसे पहली बात, बहुत लोगों ने कमेंट किया कि क्या अगर आप फ़ैन चलाएंगे क्या उसका नॉइस इसमें आएगा? तो मैं आपको उसका लाइव डेमो देता हूं और अभी जो वीडियो में आप सुनेंगे वो फ़ैन के साथ में मेरी आवाज़ सुनेंगे। तो दोस्तों मैंने अभी फ़ैन को ऑन कर दिया है। क्या आपको बैकग्राउंड में फ़ैन की नॉइस नज़र आ रही है? अगर आ रही है तो इसका मतलब ये फ़ैन की नॉइस को कैंसिल बिल्कुल भी नहीं कर पाएगा। तो आप कोई भी फ़ैन चलाएं, अगर आप कम स्पीड में भी चलाएंगे तो मेरे हिसाब से अगर इस अभी फ़िलहाल नॉइस अगर आपको आ रही है तो कम स्पीड पर भी आपकी आएगी। फिलहाल मैंने मीडियम स्पीड फ़ैन को चलाया हुआ है। तो दोस्तों आप बताइए क्या ये कैंसिल कर पा रहा है? तो दोस्तों अब आपको मैं क्लियरली बता देता हूँ, इस माइक में noise cancellation होता ही नहीं है। अगर आप किसी अपने ईयरफोन को लगा कर भी, कर भी अपना कोई वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो आपको वही साउंड देखने को मिलेगा जो फिलहाल इस टाइम मैं अपना रिकॉर्ड कर पा रहा हूँ। और आपको बता दूं कुछ ईयरफोन्स में तो इससे भी बेटर क्वालिटी आपको साउंड की मिल जाती है। तो अब बात आती है कि ये माइक इतना फेमस क्यों है यूट्यूबर्स में। तो इसका सबसे बड़ा जो एक एडवांटेज है जो किसी दूसरे माइक में आपको देखने को नहीं मिलता है, कम रेंज वाले माइक माइक में आपको देखने को नहीं मिलता है, वायरलेस को छोड़कर। तो क्या होता है दोस्तों, नॉर्मली जो आपकी जो ईयरफोन्स होते हैं या कोई माइक्स होते हैं उनका जो वायर होता है वो बहुत छोटा होता है, मगर इसका वायर आप देख पा रहे होंगे काफ़ी बड़ा वायर होता है, पाँच सात मीटर का वायर होता है। यानी अगर आपका कैमरा, आपका फ़ोन आपसे काफ़ी दूर भी है तो आप बड़े ही आसानी से अपना साउंड रिकॉर्ड कर पाएंगे। उसके अलावा अगर आप क्लोज रेंज के ही वीडियो शूट करते हैं तो मेरे हिसाब से आप कोई भी माइक ले लीजिए, सब बराबर परफॉर्म करेंगे। आपको boya वाला माइक लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें आप आठ सौ नौ सौ रुपये खर्च करेंगे। उसके अलावा मैंने इस माइक का यूज़ कर कर एक छोटा सा व्लॉग बनाने की कोशिश की थी और उस व्लॉग का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसमें मैंने कोई भी वॉइस एडिटिंग नहीं की है, जो नेचुरल वॉइस थी वही मैंने उसमें डाली है और मैंने कोई भी एडिटिंग उसमें नहीं की है। तो आप देख लीजिए कितना बैकग्राउंड वॉइस ये कैप्चर कर रहा है और कितना नहीं कर रहा है। और मैं तो ये कहूँगा दोस्तों, अगर आपके पास बजट की शॉर्टेज है तो इस माइक को लेने की कोई ज़रूरत नहीं है।
हाँ दोस्तों, जो महंगे माइक्स होते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इनमें से अगर आप कोई भी माइक लेंगे ये काफ़ी महंगी रेंज में मिलते हैं। चार पाँच हज़ार से तो मिनिमम छोटे से छोटे माइक इनमें स्टार्टिंग होती है। तो इन माइक में noise cancellation का फीचर होता है। और मैं आपको बता दूं, अगर आप फैन चला के रिकॉर्ड करेंगे ना, तो ये महंगे वाले माइक भी उसमें कुछ नहीं कर पाएंगे, उस साउंड को ये डेफिनेटली कैप्चर करेंगे। बस उनमें, इन महंगे माइक्स में फ़ायदा ये होता है कि जैसे कि मैं बिल्कुल पास से बोल रहा हूँ तो मेरे साउंड को ये प्रेफरेंस देगा, यानी मेरे साउंड को एम्पलीफाई कर देगा और बैकग्राउंड के नॉइज़ को थोड़ा सा कम कर देगा। मगर रिकॉर्ड तो वो भी बैकग्राउंड के नॉइज़ को करेगा। अगर आप सोच रहे हैं कि बहुत ही नॉइसी एनवायरनमेंट में आप वीडियो बना लेंगे बिना बैकग्राउंड नॉइज़ के, वो पॉसिबल नहीं है। उसके लिए आपको वीडियो की बाद में एडिटिंग करनी पड़ती है। और मैं आपको जेन्युइनली बता दूं, मोबाइल में, एंड्रॉयड में कोई ऐसा सॉफ्टवेयर ऐसा है नहीं कि कोई बहुत ही अच्छे तरीके से आपके बैकग्राउंड के नॉइज़ को एडिट कर दे। उसके लिए आपको कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर में जाना होगा। मैं कोई स्पेसिफिक नाम नहीं लूंगा, मोस्ट ऑफ द कंप्यूटर के जो ऐप्स होते हैं उनमें ये फीचर मिल जाता है कि आप बैकग्राउंड के नॉइज़ को कैंसिल कर देते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको जानकारी पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you very much.